दोस्तों, ये Fire-Boltt की नई smart watch है fire boltt grenade. अब नाम धमाकेदार इस वॉच का है, लेकिन भाई वॉच कितनी धमाकेदार है वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और ये मेरे पास भाई दो कलर्स में है, तो एक यहाँ पर जो कलर है वो है गोल्ड स्टील और दूसरी है ब्लैक स्टील। और ये जो वॉचेज है ना, एक rugged smart watch है और साथ में आपको यहाँ पर लग्जरी एडिशन भी उन्होंने निकाल दिया एक तरह से स्टेनलेस स्टील जो स्ट्रैप्स के साथ। लेकिन इसके अलावा आपको यहाँ पर सिलिकॉन स्ट्रैप्स वाले भी जो स्मार्ट वॉचेज मिल जाती हैं। और इस वॉच को ना मैंने यहाँ पर पहना हुआ है, तो देख सकते हो इस वॉच की जो लुक है ना काफ़ी ज़बरदस्त और काफ़ी हैवी ड्यूटी टाइप दिख रही है। और यहाँ पर इसकी जो डिज़ाइन वगैरह देख सकते हो भाई बहुत ही रगेड टाइप का है। और ये जो कलर है ये है ब्लैक स्टील कलर, तो स्टेनलेस स्टील आपको ब्लैक स्ट्रैप्स देखने को मिलते हैं। काफ़ी अच्छी क्वालिटी के यहाँ पर ये जो स्ट्रैप्स हैं। लेकिन इसके अलावा जैसा था मेरे पास यहाँ पर ये गोल्ड स्टील कलर भी है, तो इसको जल्दी से ओपन कर लेते हैं और देखते हैं ये कैसी दिखती है। और बॉक्स ओपन करते ही देख सकते हो ये जो वॉच है कुछ इस तरह से पैकेजिंग में आती है, तो मैं इसको इसके बॉक्स से बाहर निकाल लेता हूँ। और देख सकते हो ये जो कलर है गोल्ड स्टील कलर, ये भाई कुछ इस तरह से दिखता है। देखो भाई ये जो कलर है ना, ये वैसे इसका नाम है गोल्ड, लेकिन यहाँ पर गोल्ड नहीं होगा, यहाँ पर गोल्ड और सिल्वर के बीच का जो कलर रहता है ना वैसा सा कुछ है। लेकिन देख सकते हो लुक वाइज ये वाली वॉच भी भाई बहुत ही अच्छी दिख रही है, तो एक बार इसको साइड में रखते हैं। उसके अलावा बॉक्स में ऑब्वियसली इसकी चार्जिंग केबल देखने को मिलती है और ये पोको कनेक्टर पिन वाली जो मैग्नेटिक चार्जिंग केबल रहती है, साथ में यहाँ पर जो सब्सक्रिप्शन प्लान, डॉक्यूमेंटेशन वगैरह रहेंगी। लेकिन बात करते हैं भाई वॉच के बारे में, तो ये है भाई fire boltt grenade. इसके स्क्रीन के ऊपर जो प्लास्टिक स्टिकर लगा तो उसको हटा देते हैं। बाकी स्ट्रैप्स के ऊपर भी इस तरह से जो प्लास्टिक रैपर सा लगा होता है तो उसको यहाँ पर हटा देते हैं। और देख सकते हो जो वॉच की लुक है वो यहाँ पर कुछ इस तरह से रहती है। पूरी आपको यहाँ पर मेटल या फिर मैं बोलूँ स्टेनलेस स्टील आपको जो बिल्ड मिलती है, तो दिखने में जो वॉच है बहुत ही बढ़िया लग रही है वैसे। और जैसे बताया ये जो है ये गोल्ड स्टील कलर है और उसके अलावा जो ब्लैक स्टील कलर है उसमें यहाँ पर ये जो वॉच है ये कुछ इस तरह से दिखती है। देखो भाई इस वॉच का नाम ग्रेनेड है, तो यहाँ पर ये जो वॉचेज है ना बहुत ही हैवी ड्यूटी टाइप लग रही है और ऑब्वियसली मेटल है तो थोड़ी सी हैवी साइड पे भी है, तो इसका एक बार वेट भी चेक कर लेते हैं। तो ये जो वॉच है इसका वेट है टोटल 146 ग्राम और अगर मैं अपने आईफोन को यहाँ पर वेट करूँ तो देख सकते हो ये जो फोन है मेरा वो है 140 ग्राम। तो ये जो वॉच है ना मेरे आईफोन, मतलब ये आईफोन मिनी है, तो इससे भी ना ये जो वॉच है ना बहुत ज़्यादा हैवी है। वैसे बहुत ज़्यादा नहीं, मतलब छः ग्राम हैवी है, लेकिन काफ़ी हैवी है ये smart watch. और ऑब्वियसली बात है इतनी हैवी वॉचेज को आप रात को पहन कर तो वैसे भी नहीं सोने वाले। लेकिन ओवरऑल जो डिज़ाइन है इस वॉच का या फिर जो इसकी बिल्ड क्वालिटी ना मुझे काफ़ी बढ़िया लगी है। लेकिन वॉच के ओवरव्यू की बात करूं तो देख सकते हो ऊपर की तरफ कुछ इस तरह से आपको यहाँ पर इस वॉच का डिज़ाइन मिलता है। इस वॉच में आपको यहाँ पर दो बटन मिलते हैं, दोनों यहाँ पर पुश बटन है। तो एक जो बटन है वो यहाँ पर फंक्शन बटन रहेगा और ये रोटेटिंग क्राउन भी है। दूसरा जो बटन है शॉर्टकट बटन है, तो दो बटन मिलते हैं। लेकिन उसके अलावा यहाँ पर जो स्ट्रैप्स हैं जैसे मैंने ऑलरेडी दिखा दिया, यहाँ पर आपको स्टेनलेस स्टील स्ट्रैप मिलेंगे। तो एक यहाँ पर ये जो इस तरह से लैच रहता है जिसको पुल करना और यहाँ पर बटन से इस तरह से ये जो स्ट्रैप्स हैं इनको आप ओपन कर सकते हो। इस बार ना Fire-Boltt ने इसके जो स्ट्रैप्स को एडजस्ट करने के लिए टूल नहीं दिया है बॉक्स में, तो अगर आपको इसको अपनी रिस्ट साइज के हिसाब से एडजस्ट करना होगा ना तो बाहर से ही कराना होगा। और ये जो ब्लैक वाली मैंने पहनी हुई थी तो इसको मैंने अपने रिस्ट साइज के हिसाब से एडजस्ट कर लिया था। और इस ब्लैक वाले की जो लुक है ना देख सकते हो वो कुछ इस तरह से रहेगी। और मुझे पर्सनली ना ब्लैक वाले की जो लुक है ना मुझे काफ़ी बढ़िया लगी है। यहाँ पर जो स्ट्रैप्स हैं वो भी मतलब ऐसे थोड़े से अच्छे लग रहे हैं स्टेनलेस स्टील में, ब्लैक कलर में। और जो ब्लैक में या फिर जो से गोल्ड में मतलब इन दोनों का जो कलर है इन दोनों में से आपको कौन सा अच्छा लग रहा है वो आप वैसे कमेंट करके बताओ। तो डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी जैसा इसका नाम है भाई ग्रेनेड तो वैसे ही आपको काफ़ी तगड़ी सी देखने को मिलती है, काफ़ी धमाकेदार सा मतलब इसका जो डिज़ाइन वगैरह है। लेकिन अब जल्दी से इसके जो फीचर्स वगैरह हैं वो देख लेते हैं, वो कितने धमाकेदार हैं। तो सबसे पहले तो इस वॉच में आपको यहाँ पर 1.3 इंचेस का सर्कुलर डिस्प्ले देखने को मिलता है और डिस्प्ले की क्वालिटी में बोलूँगा कि यहाँ पर काफ़ी बढ़िया है। ऑब्वियसली ये जो डिस्प्ले है, एक एलसीडी डिस्प्ले एमुलेट डिस्प्ले आपको देखने को नहीं मिलता है। लेकिन जो कलर्स हैं या फिर जो ब्लैक्स के लेवल हैं इस एलसीडी डिस्प्ले के, वो भी मुझे काफ़ी बढ़िया लगे हैं। एमुलेट होता तो थोड़ा सा और बेटर रहता लेकिन फिर भी ठीक है मतलब इस प्राइस में। बाकी डिस्प्ले की जो रेजोल्यूशन है वो भी यहाँ पर काफ़ी बढ़िया, काफ़ी शार्प सा डिस्प्ले है 360 पिक्सल बाय 360 पिक्सल की रेजोल्यूशन है। तो टेक्स्ट वगैरह जैसा आप देखते हो काफ़ी शार्प है। बाकी जो ब्राइटनेस इस वॉच में मिलती है वो मिलती है अराउंड 500 निट्स की, तो इंडोर आउटडोर में वो कोई इशू नहीं होगा। बाकी जैसा था इसमें आपको यहाँ पर एक फंक्शनल रोटेटिंग ग्राउंड में मिलता है, तो इससे जल्दी से इसके जो वॉच फेस भी आप रोटेट करके चेंज कर सकते हो। और इस वाले वॉच फेस के साथ यहाँ पर इसके जो बेजल्स वगैरह का भी आपको आइडिया लग जाएगा। तो फ्रेम वगैरह है तो उसकी वजह से यहाँ पर जो बेजल्स वगैरह इतने ज़्यादा विजिबल नहीं है, लेकिन ओवरऑल दिखने में यहाँ पर काफ़ी सही लग रहे हैं। बाकी इसकी जो ऐप है द फिट, उसमें जाकर आप और भी जो वॉच फेसेस है उसे इंस्टॉल कर सकते हो। काफ़ी बड़ी सी लाइब्रेरी रहती है यहाँ पर। बाकी वॉच का यूआई की बात करें तो नीचे से ऊपर की तरफ स्वाइप करोगे तो मैसेज नोटिफिकेशन है, ऊपर से नीचे की तरफ स्वाइप करोगे तो एक टॉगल बटन है। और उसके अलावा यहाँ पर राइट से लेफ्ट की तरफ स्वाइप करोगे तो शॉर्टकट कार्ड है, जहाँ पर activity, sleep tracking, heart rate, BP, S P O two, stress monitoring का ऑप्शन है। और उसके अलावा वेदर भी आप यहाँ पर देख सकते हो और नेक्स्ट सेवन डेज का फोकस दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको म्यूजिक कंट्रोल करने का ऑप्शन मिलता है और प्लस में टैप करोगे तो और भी यहाँ पर शॉर्टकट कार्ड आप ऐड कर सकते हो, जैसे अलार्म, स्टॉप वॉच, टाइमर या फिर जैसे फ़ोन कॉल के ऑप्शन है। उसके बाद यहाँ पर लेफ्ट से राइट की तरफ स्वाइप करोगे तो रिसेंट जो ऐप्स दिख जाएंगे आपको और मेन्यू को एक्सेस करने के लिए आपको इसको टैप करना होगा। और ये जो मेन्यू है कुछ इस तरह से दिखता है आपको लिस्ट स्टाइल में, लेकिन ये जो मेन्यू स्टाइल अगर आपको चेंज करना है तो यहाँ पर आपको ऊपर शॉर्टकट मेन्यू में जाकर यहाँ पर जो मेन्यू व्यू है आप उसको चेंज कर सकते हो। तो देख सकते हो बहुत सारे आपको यहाँ पर मेन्यू स्टाइल दिख जाएंगे। जैसे ये वाला अगर मैं यहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ तो देख सकते हो हनी कॉम ग्रिड स्टाइल कुछ इस तरह से रहेगा। और यहाँ पर मैं बोलूँगा कि जो मेन्यू है वो बहुत ही स्मूथ है, बहुत ही अच्छा टच रिस्पॉन्स है, तो लैग वगैरह नहीं है। सिक्सटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट तो नहीं है, लेकिन अराउंड फोर्टी हर्ट्ज़ के आसपास आपको रिफ्रेश रेट मिलता है। बाकी इस मेन्यू में आपको activity, phone call, heart rate, stress, sleep, B P, S P O two, exercise के ऑप्शन है। और इसमें आपको वन ट्वेंटी थ्री प्लस जो स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएंगे, देख सकते हो बहुत सारे। प्लस में टैप करोगे तो और भी कैटेगरीज हैं, तो इनसे भी ऐड कर सकते हो। और इस वॉच में I P sixty seven की रेटिंग है, तो I P sixty eight यहाँ पर नहीं है, तो अगर आप स्विमिंग वगैरह करते हो तो ऑब्वियसली बात है इतनी हैवी जो वॉच को पहनकर आप स्विमिंग नहीं करोगे, लेकिन फिर भी अगर आप स्विमिंग करते हो तो मैं बोलूँगा कि वो थोड़ा अवॉइड करो, छोटे मोटे स्प्लैश वगैरह झेल जाएगी ये वॉच। बाकी स्पोर्ट्स मोड को जल्दी से यहाँ पर एक्सेस करने के लिए जैसे बताया था यहाँ पर आपको दो बटन मिलते हैं, तो नीचे वाला जो बटन है वो स्पोर्ट्स जो मोड का है, तो इस पर टैप करोगे तो भी आप जल्दी से जो स्पोर्ट्स मोड एक्सेस कर सकते हो, तो ये सही है। उसके अलावा एक्सरसाइज रिकॉर्ड है वो यहाँ देख सकते हो। उसके बाद weather, message, shutter control, player, A I assistant, timer, alarm, stop watch का ऑप्शन है। फीमेल्स के लिए यहाँ पर मेंस्ट्रुअल साइकिल ट्रैकिंग का भी ऑप्शन है। फ्लैश लाइट और कैलकुलेटर भी यहाँ पर दिया हुआ है, तो ये सही है जो स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी काम आ जाता है। उसके अलावा लास्ट में यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन है, और सेटिंग में यहाँ पर सबसे पहले डिस्प्ले में brightness, auto lock, watch face, menu और क्विक व्यू का ऑप्शन आपको दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पर वाइब्रेशन और रिंग की जो सेटिंग्स है उनको यहाँ से चेंज कर सकते हो।
D N D mode, low power mode, phone call और सिस्टम में यहाँ पर रीस्टार्ट, पावर ऑफ और रीसेट का ऑप्शन है। तो ओवरऑल ये बात हुई भाई Fire-Boltt grenade के फीचर्स के बारे में। फीचर्स वाइज जैसा आपने देखा काफ़ी बढ़िया है, लेकिन मैंने एक चीज़ नोटिस करी है कि इसके जो लॉन्च पेज पे यहाँ पर लिखा हुआ था कि इनबिल्ट गेम भी मिलती है, वो यहाँ पर मुझे मिसिंग लगी है, कहीं पर दिखी नहीं है, जैसा आपने भी देखा है। आ, लेकिन उसके अलावा यहाँ पर इसके जो फीचर्स वगैरह मुझे लगता है कि वो काफ़ी बढ़िया है। नॉर्मल आपको सारे फीचर मिल रहे हैं, जैसे कैलकुलेटर है, फीमेल हेल्थ ट्रैकिंग का भी ऑप्शन है, लेकिन ना ये एक rugged smartwatch है तो मुझे लगता है कि इसमें जैसे कंपास वगैरह जैसे फीचर होते हैं वो डाल देते, या फिर I P sixty eight rating भी दे देते, ताकि थोड़ा सा मतलब जैसे स्विमिंग वगैरह भी करते हैं कई लोग, या फिर पानी में कहीं जगह पर भीग जाते हैं तो ये थोड़ी सी सर्वाइव कर जाती है। I P sixty seven मिलती है जो कि मतलब ठीक है, लेकिन I P sixty eight और होती तो थोड़ा सा और बेटर रहता। बट उसके अलावा दिखने वाइज काफ़ी बढ़िया लगती है smartwatch. और यहाँ पर इसके यू आई वगैरह जैसा यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी स्मूथ है, किसी तरह से कोई स्टटर मुझे नहीं दिखा है, तो ये अच्छी चीज़ है। आ, लेकिन अब जल्दी से इसके जो बाकी फीचर्स हैं जैसे हेल्थ रिलेटेड फीचर होते हैं, हार्ट रेट, S P O two, तो उनको भी चेक कर लेते हैं। और एक कॉलिंग वॉच है तो कॉलिंग का फीचर भी चेक कर लेते हैं। देखो भाई सबसे पहले तो ये एक आउटडोर rugged smartwatch है, तो यहाँ पर इसको सिक्योरली फिट रहने के लिए रिस्ट पर तो कुछ इस तरह से आपको एक लैच सा दिया हुआ है, तो उससे ये जो वॉच है पूरी तरह से सिक्योरली फिट हो जाती है, मतलब कहीं हाथों से नहीं गिरेगी किसी तरह से। लेकिन उसके अलावा इन हैंड जो इसकी लुक है देख सकते हो वो भी काफ़ी बढ़िया दिखती है। ये जो ब्लैक स्टील कलर है उसमें काफ़ी स्टेल्थ सी लुक है इसकी और काफ़ी अच्छे लग रहे हैं यहाँ पर इसके जो स्ट्रैप्स वगैरह भी। आ, लेकिन आ, ये जो वॉच है सिलिकॉन स्ट्रैप्स के साथ भी आती है तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हो, लेकिन मुझे यहाँ पर ये सही लगा। और लुक वगैरह देख सकते हो इन हैंड इसकी काफ़ी सही है, ग्रेनेड इसका नाम है, तो अलग अलग से ऐसे कुछ बटन वगैरह दिए हैं बाहर की तरफ। और स्क्रीन वगैरह या फिर इसके जो ओवरऑल वेट वगैरह इन हैंड वो वैसे काफ़ी हैवी smartwatch है, तो अगर आप रात को पहनकर सोते हो तो ऑब्वियस सी बात है थोड़ी सी डिस्कम्फर्टेबल रहेगी। बाकी ऑब्वियस सी बात है एक rugged smartwatch है तो थोड़ी सी इसकी जो लुक है बल्कि सी है। अगर आपकी थिन रिस्ट है, पतली रिस्ट है, तो उस पर ये जो वॉच है थोड़ी सी बल्कि लग सकती है। आ, मेरी मीडियम साइज रिस्ट है तो उसके हिसाब से मुझे यहाँ पर कोई इशू नहीं लग रहा। आ, लेकिन अब जल्दी से इसके जो हार्ट रेट और एस पी ओ टू उसको भी चेक कर लेते हैं। और उसके लिए मैंने अपनी फिंगर पे यहाँ पर एक ऑक्सीमीटर लगा लिया और यहाँ पर सबसे पहले हम इसका जो हार्ट रेट है उसको मेजर करेंगे और देखेंगे कि इस ऑक्सीमीटर से यहाँ पर इसकी जो रीडिंग्स रहती हैं वो कितनी क्लोज रहती हैं। तो अभी जैसा आप देख सकते हो जो वॉच में मेरी जो बीट पर मिनट दिखा रहा है वो दिखा रहा है सेवेंटी एट और यहाँ पर जो ऑक्सीमीटर में दिखा रहा है वो दिखा रहा है सेवेंटी फोर, सेवेंटी थ्री, तो क्लोज सी रीडिंग है। और इस वॉच में आपको यहाँ पर हार्ट रेट के लिए ग्रीन सेंसर देखने को मिलता है। उसके अलावा यहाँ पर जो S P O two meter है उसको चेक कर लेते हैं और उसको भी हम ऑक्सीमीटर से कंपेयर करेंगे कितनी क्लोज रीडिंग रहेगी। एक्चुअली ये जो वॉच है अगर आपको जैसे इस तरह की रीडिंग लेनी है तो आपके काफ़ी स्नग फिट रहना चाहिए, तो अपने रिस्ट साइज़ के हिसाब से आपको एडजस्ट करना है। और अभी यहाँ पर ऑक्सीमीटर में दिखा रहा है नाइन्टी सेवन परसेंट और अभी यहाँ पर ये कैलकुलेट कर रहा है और देख सकते हो यहाँ पर भी नाइन्टी सेवन परसेंट आ गया। और ऑक्सीमीटर के लिए ना यहाँ पर जो ग्रीन सेंसर मिलता है, रेड सेंसर नहीं है। आ, लेकिन जैसे आपने देखा काफ़ी क्लोज सी रीडिंग है, लेकिन हर बार की तरह बोलता हूँ भाई ये जो वॉचेस है मेडिकल इक्विपमेंट नहीं है, तो अगर आप इनको यूज़ करो सिर्फ आइडिया लेने के लिए यूज़ करना।
उसके अलावा इसमें आपको बीपी और स्ट्रेस मॉनिटरिंग भी मिलती है, तो उसको भी चेक करके दिखाता हूँ। तो उसके लिए वापस से मुझे जाना होगा यहाँ पर और बीपी को भी चेक कर लेते हैं। और मेरे पास वैसे ऑफिस में या फिर इस टाइम पर कहीं पर भी जो कोई भी मेडिकल इक्विपमेंट नहीं पड़ा है इसको यहाँ पर कंपेयर करने के लिए, लेकिन देखते हैं कितनी रीडिंग दिखाता है। और इसने ये जो फाइनल रीडिंग मेरे को यहाँ पर दिखाई है वो दिखाई है one twenty three by eighty two. I don't know कितनी एक्यूरेट है, लेकिन उसके अलावा इसमें आपको जो स्ट्रेस मॉनिटरिंग का भी ऑप्शन मिलता है तो उसको भी चेक कर लेते हैं। और यहाँ पर इसमें मेरा जो स्ट्रेस का लेवल बताया वो बताया थर्टी फाइव, तो जो कि नॉर्मल लिखा हुआ है यहाँ पर, तो ये सही है। लेकिन जैसे बताया heart rate, S P O two, ये सब मेजर करने के लिए आपको इसको अपनी रिस्क के हिसाब से एडजस्ट करना होगा। अगर थोड़ी सी भी लूज रहेगी तो फिर रीडिंग्स वगैरह नहीं देती है वॉच। और एक और चीज़ यहाँ पर मैंने नोटिस करी कि अगर आपने इस वॉच को नहीं पहना हुआ है ना, तो यहाँ पर जो सेंसर्स हैं वो यहाँ पर वर्क करते रहते हैं, तो जो वेयर डिटेक्शन वाला फीचर आपको नहीं मिलता है। तो हवा में भी ये जो वॉच है इस तरह से मैं जो रीडिंग्स वगैरह दे देगी, या फिर आपने इसको किसी सरफेस पर भी रखा होगा, जो कि अभी वैसे इसके जो खुद के मेटल स्ट्रैप्स ही हैं, तो भी यहाँ पर ये जो वॉच है रीडिंग शो कर देती है। तो ये एक चीज़ है। लेकिन जैसा आपने देखा एस पी ओ टू के साथ यहाँ पर जो रीडिंग्स हैं वो काफ़ी सिमिलर सी थी। लेकिन मैं पहले भी कई बार बोल चुका हूँ कि अगर इस तरह से रीडिंग देती है smart watch तो इसका मतलब ये नहीं कि फेक सेंसर्स हैं, जो सेंसर्स हैं वो अपनी तरह से काम भी कर रहे होते हैं, क्योंकि एप्पल जैसी वॉच भी ना कई बार सरफेस पे रीडिंग्स देती हैं। तो अगर आपको पता होगा कि ये सेंसर कैसे काम कर रहे हैं, तो यहाँ पर मुझे लगता है कि जो सेंसर्स हैं वो ठीक ठाक तरीके से काम कर रहे हैं, बट यहाँ पर आपको जो वेट डिटेक्शन वाला फीचर नहीं मिलता है। Uh, उसके बाद यहाँ पर इसमें कॉलिंग का फीचर भी मिलता है, तो उसको भी मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक नंबर डायल कर देता हूँ और इसका जो स्पीकर का वॉल्यूम है उसे चेक करेंगे। और कॉल डायल करने के बाद भी आपके पास ऑप्शंस रहते हैं, जैसे म्यूट कर सकते हो, वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो, या फिर आप जो ये कॉल है अपने फ़ोन पे ट्रांसफ़र कर सकते हो, या फ़ोन या फिर फ़ोन से वॉच पे ट्रांसफ़र कर सकते हो।
फाइव जी आप संबंधित जानकारी के लिए एक दबाएं। एक्सट्रीम फाइबर ऑप्टिक्स लाइन के लिए दो दबाएं। पोस्ट पेड संबंधित जानकारी के लिए तीन दबाएं।
बाकी स्पीकर का वॉल्यूम जैसा आप सुन सकते हो काफ़ी लाउड है, काफ़ी अच्छा खासा है। तो इंडोर हो आउटडोर हो, जो कि basically outdoor rugged smart watch है, तो आपको मेरे को लगता है कि कॉल लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। माइक की क्वालिटी की बात करूँ तो वो मैं आपको सुना देता हूँ।
आप सुन रहे हो वो सुन रहे हो Fire-Boltt grenade के माइक्रोफोन से, और माइक की क्वालिटी जैसा आप सुन सकते हो मुझे लगता है कि यहाँ पर काफ़ी डिसेंट है। तो अगर आप इस तरह से हाथ रखकर बात करते हो तो कुछ ऐसी रहेगी माइक की क्वालिटी, कुछ आपका हाथ दूर है, कुछ काम वगैरह कर रहे हो तो माइक की क्वालिटी कुछ ऐसी रहती है। आपको कैसी लग रही है माइक की क्वालिटी वो आप नीचे कमेंट करके बता दो।
बाकी कॉल नोटिफिकेशंस की बात करूँ तो कॉल आने पर कुछ इस तरह से नोटिफिकेशन रहती है, तो कॉलर का नाम आ रहा है, काट सकते हो। और यहाँ पर एक म्यूट करने का ऑप्शन है जिससे आप ये जो वॉच है इसे साइलेंट कर पाओगे। तो यहाँ पर मैं वॉच है इसे उठा लेता हूँ, और उठाने के बाद हमने ऑप्शंस देखे थे तो ये कुछ इस तरह से मिलते हैं, तो इसे काट देते हैं। बाकी मैसेज नोटिफिकेशंस की बात करूँ तो कुछ इस तरह से आपको एसएमएस की जो नोटिफिकेशन मिलती है। तो यहाँ पर आप जो इंग्लिश जो टेक्स्ट पढ़ सकते हो, इमोजी का सपोर्ट नहीं है लेकिन हिंदी टेक्स्ट का सपोर्ट है, और यहाँ पर भी आपको कोई रिप्लाई का ऑप्शन नहीं मिलता। तो ओवरऑल दोस्तों ये है Fire-Boltt grenade. और सबसे पहली चीज़ तो भाई दिखने में ये वॉच भाई बहुत ही तगड़ी सी दिखती है, काफ़ी हैवी ड्यूटी यहाँ पर smart watch है, स्टेनलेस स्टील के साथ यहाँ पर इसकी जो लुक है काफ़ी लग्जरी सी भी लगती है, और आउटडोर जैसे रगेड स्मार्ट वॉचेज होती हैं वैसी भी लग रही है। तो एक तरह से काफ़ी अच्छी लगी मुझे इसकी लुक।
थोड़ी सी डिफरेंस ही है। लेकिन इसके अलावा यहाँ पर फीचर्स वगैरह भी जैसा आपने देखा काफ़ी बढ़िया है, लेकिन एक रगिड smart watch है तो मैं यहाँ पर एक्सपेक्ट कर रहा था जैसे आपको आई पी सिक्सटी एट की रेटिंग मिल जाए या फिर कुछ ऐसे फीचर हो जैसे ट्रैकिंग वगैरह वाले, जैसे कैंपस वगैरह होता है तो वो थोड़ा बेटर होता। बाकी कैलकुलेटर है फीमेल्स के लिए मेंस्ट्रुअल साइकिल ट्रैकिंग का ऑप्शन है। गेम्स की एक चीज़ है जो मैंने यहाँ पर नोटिस करी कि इसमें आपको गेम्स नहीं मिल रही, इवन दो इसके पेज पे लिखा हुआ था कि इनबिल्ट गेम्स, अगर आप गेम्स खेलते हो तो वो यहाँ नहीं मिलेगी, ये नोटिस करने वाली बात है। बट ओवरऑल जो इस वॉच की लुक है वो बहुत ही तगड़ी है, काफ़ी अच्छी दिखने वाली smart watch है। देखो इस वॉच का जो प्राइस है वो यहाँ पर Fire-Boltt ने रखा है एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये सिलिकन वाली, और यहाँ पर ये जो वॉच है इसका प्राइस है टू सेवन डबल नाइन, अट्ठाईस सौ रुपये। और अट्ठाईस सौ रुपये में लुक वाइज काफ़ी सही है, काफ़ी तगड़ी है, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। और इस तरह की अगर आपको वॉच खरीदनी है तो आप इनको चेकआउट कर सकते हो। और अगर आप इनको खरीदना होगा तो इसका जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर चेकआउट कर लीजिए। तो आपको कैसी लगी है fire boltt grenade, ये आप नीचे कमेंट करके बताओ। और अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो लाइक कर देना, और इस तरह का कंटेंट देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं इसी तरह की एक एक्साइटिंग वीडियो के साथ, और मैं आपसे मिलूंगा। अलविदा।